दोस्तो हमेशा से ही हमारा यह मानना रहा है कि कुत्तो का रोना अपसगुन होता है और ये बात हमेशा हमारे चेहन में दोड़ती रहती है कि आखे कुत्ता रात में क्यों रोता है हम हमेशा से हमारे पूर्वज की बात मानते आए हैं और कुत्तो का रोना अपसगुन मानते हैं यदि कोई कुत्ता रात में रोता है घर के सामने तो हम यह समस्ते हैं कि हमारे पूर्वज या हमारे बड़े बुजुर मरने वाले हैं ऐसा भी कहा जाता है कि कुत्तों का रात में रोना भूत या आत्माओं का कारान होता है मतलब हमारे आस पास आत्माओं का वास होता है जिसे देख कर गुत्ता रियक्ट करता है काफी लोग इस बात को अंधविश्वास मानते हैं लेकिन प्राचीन काल में रिसी मुनियों ने इस तरह के कई संकेत बताएं हैं जिस पर आज भी काफी लोग इन बातों पर विश्वास करते हैं। दोस्तों आईए जानते हैं कि क्या ये बात सच है या जूट। सबसे पहले हमें यह बात जानना जरूरी होगा कि कुट्टे रात को रोते नहीं हाउल करते हैं। अगर कुट्टे किसी दर्द में या तकलीफ में होते हैं फिर भी वो हाउल करते हैं। और उसे कोई तकलीफ या दर्द होता है तो उसे बया करने की कोशिस करते समय भी वो हाउल करते हैं। जब कुट्टा अपने आपको बहुत अकेला महसूस करता है फिर भी वो हाउल करते हैं। कुट्टे को तेज आवाज पसंद नहीं होती क्योंकि वो बहुत हलकी सी हलकी आवाज मनिस्यों की सुन पाते हैं। इसलिए वो तेज आवाज से दूर भागते हैं। उसे तेज आवाज पसंद नहीं क्योंकि उस तेज आवाज के कारण उन्हें बहुत दिक्कत होती है। और इसी वज़ा से वो हाउल करते हैं। दोस्तो आज के बाद अगर आपके भी महले में कोई कुटा रोए तो ये मस समझेगा कि उसके पास कोई आत्मा खड़ी है। उसे सांथ कराने के लिए आप उसे एक रोटी दे सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस नहीं किया है। तो कब करेंगे अभी करिए। क्योंकि हम हमें साइसी ही इंट्रस्टिंग वीडियो लेकर आते रहते हैं।